दोस्तों बात करने वाले ही बिहार पंचायती राज विभाग में लेखा पाल की जो भर्ती निकाली गई है, उसका आवेदन स्टार्ट हो चुका है, किस परकार से उसके लिए फॉर्म को अप्लाई करेंगी, स्टीब बाई स्टीब मैं आपको एक लाइफ फॉर्म फिल करके बताऊंगा, ताकि आपको फॉर्म फिल करने में किसी परकार के मिस्टेक नहों, और आप इजली जो इस भर्ती के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सके, इसके लिए मैंने बहुत सारे वीडियो किये हुए हैं, ज वेकेंसी की बात करें, तो 570 पदों पे वेकेंसी निकाली की है, और इंडिया किसी भी राजे से आप आते हैं, तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जो आपका जॉब लोकेशन होगा, वो बिहार में रहने वाला है, और यहां पे अकाउंटेंट कम आईटी असिस् 24 और इसका जो पेमेंट स्टार्ट होगा, मतलब फॉर्म भरने का और पेमेंट जमा करने का भी सारा डेट जोग है, 9 जून 2024 से 10 मई से आपका फॉर्म स्टार्ट हो चुका है, तो यह इसका जो है कौलिफिकेशन है, और 20,000 सेलरी आपको पर मन्त जो यहां पे मिलने वाली ह और यह जो है contractual vacancy है, जो कि 3 साल के लिए contractual vacancy है निकाली गई है, इसके बाद यह लोग आपको पर्मानेंट भी कर सकती है, अब दिखें यहां पे फॉर्म भरने के लिए आपको इस website पहना होगा, और यहां आप देखेंगे login का है, candidates रेशन का option मिलेगा, अब इस website पर आए सकते हैं, notification में यहां से देख सकते हैं, चली registration वाले option पर click करेंगे, यहां पी इस परकार से आपको एक नया user बनाना होगा, अपना email ID लिखेंगे, दुबार email ID को confirm करेंगे, password बनाएंगे, दुबारा password को confirm करेंगे, password के दौर पर माल लिजिए, आप आपका नाम सपोज राज register वाले option पर click करेंगे, submit करते हैं, friends, आपके mobile पर OTP जाएगा, आप OTP को यहां पर लिखेंगे, और validate करेंगे, यह OTP समय भी लग सकता है, तो अगर नहीं प्राप्त होता है, तो आप अपना email को भी check करेंगे, phone को भी ज़रूर check करेंगे, email दोनों में से कोई OTP को आप यहां भी कर सकती है, तो हम फ़रा से wait कर लेते हैं, आप पर OTP आपका आने का, और email को भी आपको check करना है, तो email भी आप check करेंगे, और mobile को भी check करेंगे, OTP verify करते है, friends, इस परकार से आपका आजाएगा, dashboard देखी, इस परकार से profile activity, application आपका, corner पर email ID, यहां पर view start application का option मिलेगा, आ आप इस पर click करेंगे, और तुरांत एक और आपके पाशेस में सजाता है, एक registration number का, आप उसे note करके रख लेंगे, क्योंकि future में जब login करेंगे, माली जहां सा logout हो गया, तो login करने के लिए वही आपको registration number यूज होगा, data birth या जो password आपने create के हो, आपको यूज होने वाला है हम इस पर click करेंगे, इस परकार से देखिए, आपका जो सारा जनकार यहां पे खुल के आ जाएगा, age fee वगरे के बारे में, और सब जीज जनकार यहां पढ़ेंगे, यहां पे documents वगरे के बारे में, यहां पे आपको help line number वगरे दिया हुए, आपको यहां पर confirm करना है, और यहां पे continue करना है, अब यहां पे देखिए, आपका इस परकार से post आएगा, एक ही post है, accountant come IT assistant, जिसको लेखा पाल, हिंदी में बोलते हैं, इसको save करेंगे, इस save होते ही data save हो जाएगा, अब आपको save and continue करना है, हर बार आपको save करना है, और उसके बाद save and continue करना है, अब यहा complete कर लिया है, एक मार्च 2024 को, तो आप यहां पे yes करेंगे, इसमें क्या आना है, age limit जो है minimum 21 वर्स रखा गया है, और maximum category wise आपको रखा गया है, थोड़ा से मैं आपको age limit के बारे में बता दू, देखे, यहां पे जो है ना, general male और EWS male के लिए 45 वर्स की उमरसीमा रखी गई है unreserved female और EWS female के लिए 48 वर्स, BC, EBC male female 48 वर्स, और SCST male female 50 वर्स, maximum उमरसीमा यहां पे रखा गया है, और minimum जो है एक कईस वर्स आपका complete होना चाहिए, तो age limit समझे का, इसको भी हम यहां save करेंगे, और उसके बास यहां पे save and continue वाले option पे, click करेंगे, अगला step हमारा personal details खुल के जाएगा, अब अगले step में यहां पे आपको title लगाना है, Mr. MRS, Mies, MX, तो यहां पे आपका जो भी title लग रहा है, suitable वह आप अपने recording देख लेंगे, male female recording जो भी लगता है, married, unmarried recording, अब यहां पे आपको अपना first name, फिर middle name, और last name, यहां पे दिहान देना है, जो इस परकार स और last missing लिखिएगा, ऐसे, सिर्फ दीपक ही नाम है, बहुत सार लोगा सिर्फ दीपक होता है, उसके बाद title होगार कुछ नहीं लगाता है, तो सिर्फ दीपक भी आप लिख के आगे continue कर सकते हैं, यहां data birth की twice करेंगे, जो भी आपका data birth है, यहां से calendar से open करेंगे, पहले category का नाम यहां पे आ रहा है, यहां आप अपने according category चूच कर सकते हैं, फिलाल आपने बता है कि आप जो है, इंडिया के निवासी हैं, बिहार के निवासी हैं, तो उसके according आप आप आएगा, विकलांग है तो yes करेंगे, और आप daughter of freedom fighter है, yes करेंगे और नो करेंगे, यहां आप नीचे आएंगे, यहां अपना father's name, यहां Mr. Rai का father's name का first name, middle name, last name मैंसे आपको पर अपना पीता जी का नाम लिखना है, फिर यहां पे reference details, relative are not considered, यहां पे reference मागा जा रहा है, reference को समझ यह क्या होता है, reference क्या होता है, कि आपको कोई ऐसा है रेक्ती जो आपको जानता प मतलब उसके तरह कोई relation ना हो, फूफा, फूआ, यह सब जो होता है, उस तरह कोई relative ना हो, लेकिन हाँ, गाओं का आदमी चल सकता है, आपके अगल अगल का परोस चल सकता है, जिसके साथ को relation आपका नहीं हो, तो relative को छोड़ के, आप दो लोगा preference दे सकता है, preference क्यों मागा इससे क्या होता ना, friends कि आपके बारे में जो है, वो लोग बता सकते हैं, मतलब माली यह company जहां, मतलब job लेना चाहा रहे हैं, वो आप उनको call करके पूछ सकती है, क्या यह अच्छा बंदा है, आपके character के बारे में, आपके experience के बारे में, आपके चीजों के बारे में, तो लोग companyya मांगती है, तो आप यहाँ पर first reference और second reference देंगे, जिनको भी आप reference दे रहे हैं, उनका आप एक बार बात कर लिजे कि हम आपका reference में डाल रहे हैं, तो आप इस तरह से भी आप दे सकते हैं, तो उनका first reference और दो लोग का नाम आपको लिख देना है, और उनका email ID, उन तो और पर मालनीजी आपका गाउं का नाम रामपूर है, तो village रामपूर ऐसे, post आपका मालनीजी रामपूर है, for example, तो रामपूर यहां लिख देजे, थाना भी मालनीजी रामपूर है, तो जो भी आपका address प्रोपर लिखेंगे, तीन लाइन को यूज करते हुए, कोई ग नाम लिख दीजे, या गाउं का नाम लिख दीजे, कोई एक लिख दीजे, फिर यहां पे पीन कोड लिख दीजे, और यहां पे पूछ रहा है, communication address, अगर स्यम इसको टीक करेंगे, स्यम स्यम का प्योजएगा, अलग है, तो अलग-अलग आप यहां पे लिख सकते हैं, अब यहां पे आपको जो है, save करना है, और save and continue वाले option पे click करना, तो यहां पे permanent, और यहां पे आपका जो है, communication यानि present address पूछ रहा है, तो ऐसे आप भरिएगा, और save and continue करिएगा, save and continue करते हैं, यहां पे अब आपको educational qualification के जनकारी भर नहीं है, यहां पे पूछ रहा है, कि select your highest level of education, आप maximum कहां तक पढ़े हैं, degree या post degree, मतलब PG आपने किया हुआ है, या ग्रेशन किया हुआ है, normal यहां master degree जो बोल सकते हैं, या PG बोल सकते हैं, degree जोले का मतलब एक ही हुआ, अपने according चूछ करेंगे, अगर आप highest पढ़े है, तो highest इसके income कोई किया है, तो income के बारे में यह पर आपना बताएगा, देखिया हा रहा है, become income, अगर वो यहां सिर्फ degree चूच करेगा, और यहाँ become सिर्फ आएगा, देखरेंगा, फिर आपने इंस्टूट है, school की या board, कोई भी आप लिखेंगे, university का नाम जनरली होता है, become का, तो university या institute, मतलब इसमें से कोई भी आप न पूरा समेस्टर का मिला के, वो आपका पर्सेंट जहां पर बता देना है, passing date उसी पर mention होता है, आप उसके कोई बता देजिएगा, फिर यहां पर पूछ रहा है, have you completed CA internship, अगर आपने CA internship किया हुआ है, तो आप यहां पर yes करेंगे, और उसका यहां पर photocopy आपको लगाना है उसके certificate को scan करके, और certificate 100-300 के भी, JPG, PNG, PDF को भी format चल सकता है, और यहां graduation के बारे में, आपको आपके mark sheet या certificate, कोई एक लगाना है, अगर आप mark sheet लगा रहे हैं, तो कोसिस करिए, third year, last year, final year का mark sheet है आपका, वो लगा यह, certificate जो होता है, mark sheet जो होता होता है, तो दोनों में से कि जो candidates CA किया हुआ है, CA enter किया, उनको ज्यादा preference दिया जाएगा, जो CA अगर कर रखा हुआ है, तो, खैर अगर नहीं है, तो कोई बात नहीं, आप no कर दीजे, है, तो जरूर लगाएगा, भूलिएगा मत, क्योंकि यहां पे जो आपका, जो भी merit बनने वाला है, इक qualification को ले से जो photograph, सीनेचर, यहां पे आपको age proof के तौर पे, इसमें से कोई भी documents लगा सकते हैं, जैसे metric का mark seat, या birth certificate है, डियल है, pen card है, या passport है, कोई भी आप यहां चुनाव करके, उसका certificate नमर लिखेंगे, और उस proof को चूच कर लेंगे, 100 से 300 के भी के बीच होना चाहिए, अगर तो metric आप चुनाव करेंगे, metric का roll नमर लिखेंगे, certificate नमर लिखेंगे, और उसको आप चूच कर लेंगे, अगर आपके बस driving license तो driving license चूच कर ये, और उसका driving license का number लेखेंगे, और यहां चूच कर लेजे उस license को, आगे पीछे दोनो, इस तरह से ID proof आपको देना है, कोई ए format में आपको upload करना है, तो आप इसे चूच करके upload करेंगे, और उसके बाद यहां पे save and continue करेंगे, save and next करते हैं, friends, अगले step में आपसे पूछेगा, कि आप test city कहा रखना चाहते है, exam center, तो पटना ही मिलेगा आपको, आप चूच करेंगे, save and continue करेंगे, आप इंडिया में किस आपको इक्जाम सेंटर, पटना में मिलेगा, job location बिहार के किसी भी आपको district में देखने को मिल सकता है, प्रखंड में देखने को मिल सकता है, तो यह depend करता है, अब यहां देखे, page preview आ गया, मतलब क्या कि आप जनकारी को verify करें, कि हाँ सारा जनकारी इसमें दो भी हमने दिय सब चीज सही है, और कुछ भी गड़बड़ी है, तो आप उससे सुधारी का पहले back जाके, final submit मत करीगा, back आप यहां से steps को follow करके, जैसे यहां देखे, यहां पे आपको back जाने के options है, इस पे click करके, dashboard पे आप सारे step पे जा सकते हैं, पूना back जाके, तो ऐसे आप जा सकते ह तो इसको agree करेंगे, submit का option मिलेगा, yes, I have confirm पे click करना है, इस परकार से देखे, आपका आजाएगा, इस तरह से, अब आपको जो है, यहां पे make payment का एक button मिलेगा, आप इस पे click करेंगे, जिससा आप इस पे click करेंगे, अब यहां पे बहुत सारे चीजे दी हुई है, आप अच्छित रख लेंगे, तो इस परकार से friends आपने देखा कि आपको form को कैसे feel करना है, आपके मन में कोई भी doubts है, comment है, आप comment box में पूछ सकते हैं, बहुत ही संदार भरती है friends, आप लोग form को जरूर भरिये, और यह contractual vacancy है, लेकिन यह जो है, आपका permanent होने के भी पूरे chances है क्योंकि यह vacancy जो है, अभी फिलहाल के लिए contractual ही निकाली गई है, जो कि यहाँ पे आपको रखा गया है, लेकिन यह permanent हो सकता है, पंचायती रजभी भाग की vacancy है, और एक योजना जो है आपका निकाला गया है, उसके अंतरगत जिसे आप देखेंगे बिहार ग्राम सुरा जो जोना सोसाइटी, उसके अंतरगत यह vacancy जो आपकी निकाली गई है, तो आसा करता हो, फ्रेंट्स, आपको जनकारी समझ में आओगा, मन में कोई भी डाउट से, comment box में पूछ लिए गया, देखेंगे, 36 मंत का जो आपका outsource contractual basis vacancy आपको लिखा गया है, और application fee अगर अब पर लिखा गया, आप यहाँ पर चेक कर पाएंगे, और बाकी सब चीज हमने आपको बता ही दिया, overall, तो आपको जनकारी मिली होगी, मिलते हैं next video में, जाहिंद आपका दिन सुप,